स्वागत है आप सभी बंधुओं का संडे की शाम बंधुओं के नाम के एक नए एपिसोड में। हर संडे हम आपके कुछ इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब देते हैं और साथ ही साथ वीडियो के अंत में कुछ सुपर डील्स के बारे में बताते हैं। आगे बढ़ने के पहले जो लोग नए हैं, नीचे दिया हुआ लाल सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, अपने बंधु के साथ जुड़ जाइए और रेगुलर वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाइए। दोस्तों मैं हूं मनु, आपका ShoppingBandhu. लगे हाथ शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला सवाल है रोहित प्रजापति जी का। ये पूछते हैं, सर मैं पी एस फाइव गेम के लिए अच्छा टीवी खरीदना चाहता हूं, समझ नहीं पा रहा हूं कौन सा टीवी लेना बेहतर रहेगा। मुझे गेम के लिए four K one twenty hertz Q L E D, मेरा बजट अंडर एटी फाइव के है, प्लीज सर हेल्प कीजिए, एक वीडियो बनाइए इस पर, इसके ऊपर। देखिए रोहित जी, आ, बहुत जल्दी वीडियो बना देंगे बेस्ट गेमिंग टीवीज के ऊपर, लेकिन आपका जवाब भी मैं आपको दे देता हूं अभी का अभी। एटी फाइव थाउजेंड के प्राइस रेंज में four K one twenty hertz को सपोर्ट करने वाली टीवी आपको एक मिलेगी Samsung Frame twenty twenty one model, fifty five inch best T V है इस प्राइस सेगमेंट में गेमिंग के लिए। आग बंद करके आप ले सकते हैं, वी आर आर को सपोर्ट करती है आउट ऑफ the box, तो आप डेफिनेटली इस टीवी में मजा करेंगे, एंजॉय करेंगे। एक बात का आपको ध्यान रखना है, कोई भी सैमसंग की टीवी डॉल्बी विजन को सपोर्ट नहीं करती, H D R ten plus को सपोर्ट करती है, H D R ten pro को सपोर्ट करती है, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। डॉल्बी विजन वाले जो गेम्स होंगे उसका जो इंपैक्ट होगा, उसके जो वाइब्रेंसी होगी कलर्स में, ब्राइटनेस है, वो शायद आप इस पे इंजॉय नहीं कर पाएंगे, लेकिन बाकी सब आपको मजा इसमें आने वाला है। इसके बाद जो अगला सवाल है विजय गोयल जी का, ये पूछते हैं, sir is it recommended to purchase Sony X seven four zero zero H sixty five inch at one lakh from Amazon now, does it support dual band WiFi? Dual band WiFi को डेफिनेटली सपोर्ट करती है। सिक्सटी फाइव इंच आपको एक लाख में X seven four zero zero H मिल रही है। यहाँ पे मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, सोनी टीवीज पे जो मोशन हैंडलिंग होता है वो बेस्ट होता है। Sony X seven five zero zero H में टू हंड्रेड हर्ट्ज का आपको मोशन हैंडलिंग मिल रहा है, यहाँ पे आपको हंड्रेड हर्ट्ज का मोशन हैंडलिंग मिल रहा है। प्राइस में इतना ज़्यादा फर्क नहीं है, शायद चार पाँच हज़ार का फर्क है। तो यहाँ पे मैं आपको रेकमेंड करूंगा सोनी की X seven five zero zero H का आप सिक्सटी फाइव इंच मॉडल खरीदिए, ना कि X seven four zero zero H का। थोड़े पैसे देने हैं, लेकिन जो मज़ा आपको उस मॉडल में आएगा वो शायद आपको इसमें नहीं आएगा। स्पेसिफिकली अगर आप स्पोर्ट्स देखते हैं या फिर एक्शन मूवीज देखते हैं तो आपको X seven five zero zero H ही लेना चाहिए, ना कि X seven four zero zero H. Harshit Agarwal ji पूछते हैं, good split one point five ton inverter A C बताइए with good cooling except Mitsubishi because there is no service in my area, budget under sixty thousand.
one point five ton inverter A C चाहिए, गुड कूलिंग चाहिए, मित्सुबिशी आप लेना नहीं चाहते क्योंकि सर्विसिंग नहीं है आपके एरिया में, बजट साठ हज़ार का है। देखिए बजट तो काफ़ी बढ़िया है, इसमें मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप जनरल के साथ जाइए, लेकिन जहां तक मुझे लगता है अगर मित्सुबिशी की सर्विस नहीं है आपके एरिया में तो शायद जनरल भी नहीं हो। तो इसके बाद लोअर ऑप्शन आता है डाइकिन और हिताची में से आप चूज कर सकते हैं। अगेन उनकी सर्विसिंग भी मुझे नहीं लगता है आपके एरिया में शायद हो, क्योंकि मुंबई जैसे सिटी में ही ये ब्रांड्स इतनी अच्छी सर्विस नहीं देते ऑनेस्टली। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा, सर्विस को नहीं देखिए, आप प्रोडक्ट देखिए, आप क्वालिटी देखिए, सर्विस आप अर्बन क्लैप से करवाइए। ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं खुद अर्बन क्लैप से एसी की सर्विसिंग करवाता हूँ और बहुत बढ़िया करते हैं। कोई भी ब्रांड उसे बीट नहीं कर सकता ऑनेस्टली। मैंने वोल्टास की सर्विसिंग देखी है, मैंने मित्सुबिशी की सर्विसिंग देखी है, मैंने जनरल की देखी है, मैंने डाइकिन की देखी है। जो अर्बन क्लैप एसी की सर्विसिंग करता है ऑनेस्टली वो ये ब्रांड्स नहीं कर सकते। तो आप सर्विसिंग का नहीं सोचिए, आप क्वालिटी देख के प्रोडक्ट खरीदिए। ओके, अगला सवाल है शॉपिंग फ्रेंड का। शॉपिंग फ्रेंड, कहीं आपका नाम हमारे नाम से इंस्पायर्ड तो नहीं, ShoppingBandhu, शॉपिंग फ्रेंड। इनका सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैंने सोचा ये ज़रूर लेना चाहिए। तो ये इनने कहा है, जी हाँ मनु जी, मैंने ये देखा है आपके वीडियोस पे आप कुछ मॉडल्स पे बात करते हैं जो स्टोर्स पे देखने में बहुत ही सुपर होते हैं, बट आप उनको रेकमेंड नहीं करते, क्यों? बहुत बार आप सोनी वर्सेस सैमसंग में सैमसंग रेकमेंड करते हैं क्यों, जबकि वो टीवी स्टोर पे देखने पर सोनी के सामने फीके होते हैं। देखिए शॉपिंग फ्रेंड जी, यहाँ पे जो हमारे रिकमेंडेशंस होते हैं वो प्राइस के ऊपर होते हैं। अगर आप हमसे फोर्टी थाउजेंड में बेस्ट टीवी मांगेंगे तो फोर्टी थाउजेंड में कौन सा ब्रांड आपको सबसे ज़्यादा वैल्यू देने वाला है, हम वो रिकमेंड करते हैं। सैमसंग और सोनी की अगर बात करें, यहाँ पे मैं एक जनरल एग्जांपल ले लेता हूँ। अगर आप पचपन इंच टीवी लेने का सोचते हैं तो अस्सी थाउजेंड, अस्सी पचासी थाउजेंड के बजट में आज की डेट में आपको सोनी एक्स एट्टी जे दे रहा है, आपको Samsung frame twenty twenty one model दे रहा है। आप अगर आप दोनों टीवीज को साइड बाय साइड देखेंगे तो आपको डेफिनेटली सोनी के कलर्स थोड़े से शायद वाइब्रेंट लगे, सोनी थोड़े से अलग लगे, ट्राई ल्यूमिनस डिस्प्ले रखते हैं। लेकिन ये भी पर्सनल चॉइस है, किसी को सैमसंग भी बेटर लगे। लेकिन अगर इन दोनों टीवीज में अगर हमें रेकमेंड करना है तो हम रेकमेंड करेंगे सैमसंग फ्रेम को। इसका सिंपल रीजन है, सैमसंग फ्रेम आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले दे रहा है सेम प्राइस सेगमेंट में, आपको वी आर आर कैपेबिलिटी दे रहा है वेरिएबल रिफ्रेश रेट का, आपको H D M I two point one port दे रहा है, तो आपको ये एडिशनल चीजें दे रहा है जिससे आपकी टीवी फ्यूचर प्रूफ होगी। सोनी आपको सेम प्राइस सेगमेंट में वो सब नहीं दे रहा है। तो हम जो वैल्यू आपको आपके पैसे पे मिल रही है उस हिसाब से हम डिसीजन लेते हैं और आपको रेकमेंड करते हैं। बाकी ऐसा नहीं है कि हमें ये ब्रांड पसंद है, हमें वो ब्रांड पसंद है। कई दिन तक तो हमें लोग यहाँ कहते थे कि आप एल जी को ही रेकमेंड करते हैं, अभी आप कह रहे हैं कि हम सैमसंग को रेकमेंड कर रहे हैं।
कभी कोई कहेगा कि हम सोनी को रेकमेंड करेंगे, भाई ऐसा कुछ नहीं, हम कोई भी ब्रांड को रेकमेंड नहीं करते, हम प्रोडक्ट को रेकमेंड करते हैं और जो प्रोडक्ट आपको सबसे ज्यादा वैल्यू देता है हम उसे रेकमेंड करते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। दोस्तों अगला सवाल है अमन केशारिया जी का, ये पूछते हैं sir L G Nano eighty versus Sony X eight thousand H which is deep black और deep colour T V, please give me suggestion sir, I am very very confuse. तो यहाँ पे आप शायद पूछ रहे हैं कि कौन से टीवी, इन दोनों में से कौन सी टीवी में आपको रिच कलर्स मिलते हैं, बेटर कॉन्ट्रास्ट मिलता है। देखिए दोनों टीवीज I P S panel के साथ आती हैं और I P S panel आपको वी ए पैनल जैसा कॉन्ट्रास्ट नहीं देता है, वैसे डीप कलर्स नहीं देता है, लेकिन दोनों टीवीज काफी अच्छी हैं। इन दोनों टीवीज में से अगर एक टीवी रेकमेंड करनी हो तो मैं Sony X eight thousand H को रेकमेंड करूंगा। इसका एक रीजन है कि Sony X eight thousand H आपको ट्राई ल्यूमिनेंस डिस्प्ले देती है, जिससे आपको थोड़े से बेटर कलर्स दिखते हैं। साथ ही साथ इस टीवी का जो ब्राइटनेस लेवल्स है वो ज़्यादा है, तो यहाँ पे आप H D R content, Dolby Vision content बहुत बढ़िया तरीके से एंजॉय कर पाएंगे compare to L G Nano eighty. तो यहाँ पे Sony X eight thousand H हमारा पिक होगा। अगला सवाल है एम एन जी का, ये पूछते हैं हाय बंधु, ये बताइए सैमसंग क्यू सेवेंटी टी ये क्यू सेवन या क्यू सेवेंटी ए गेमिंग के लिए कौन सा बेटर है? देखिए क्यू सेवेंटी टी और Q seventy A more और लेस सिमिलर ही है, लेकिन क्यू सेवेंटी ए आपको बेटर लुक्स देता है। इनपुट लैग थोड़ा सा कम है तो स्लाइटली आपको इंप्रूवमेंट मिल जाएगा, लेकिन क्यू सेवेंटी ए में आपको और अदर फीचर्स भी मिलते हैं और थोड़े अलग फीचर्स मिलते हैं। साउंड में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ हुआ है, ओ टी एस फीचर डाला हुआ है, O T S light feature है जिससे आपको ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग साउंड मिलता है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है उसमें। तो यहाँ पे थोड़े एडिशनल फीचर्स हैं, तो डेफिनेटली अगर आप इन दोनों टीवीज में से एक चूज करने का सोच रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप क्यू सेवेंटी ए के साथ ही जाइए। अमित कुमार रजक जी पूछते हैं भैया g shock का वॉच अंडर टेन थाउजेंड में कौन सा अच्छा है, नाम लिख देना। भाई नाम क्या लिखेंगे, हम आपका जवाब दे देते हैं अभी। देखिए अंडर टेन थाउजेंड अगर आप g shock watch लेने का सोच रहे हैं तो जो नए मॉडल्स आए हैं उनमें से मैं आपको बताता हूँ, जी ए नाइन हंड्रेड एक मॉडल है जो अभी आपको I think eight thousand rupees में मिलता है, वो एक अच्छा ऑप्शन है, वो आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा एक और ऑप्शन है जो बारह तेरह हज़ार रुपये का मिलता है, जिस पर हमने एक वीडियो बनाया है, लेकिन क्योंकि g shock का सेल आने वाला है तो वो वॉच भी आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगी। जी बी डी हंड्रेड उसका डेडिकेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, यहाँ पे कहीं लिंक भी आ जाएगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। और अगर आप चाहते हैं कि g shock के वीडियोस फिर से हम बनाना शुरू करें तो कमेंट सेक्शन भर दीजिए। कई लोग हमसे पूछते रहते हैं कि g shock के वीडियो कब आएंगे, g shock पे नए वीडियोस बनाइए। टाइम नहीं मिल रहा है, इतने सारे काम लगे पड़े हैं, लेकिन अभी मुझे लगता है वक्त आ गया है अगेन g shock पे वीडियोस बनाने का। तो अगर आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए, कोशिश करूंगा बहुत जल्दी g shock के वीडियोस भी निकाल दूं।
तो यहाँ पे हम सवाल जवाब के सिलसिले को ख़त्म करते हैं, अपने अगले सेक्शन यानी कि रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स की ओर चलते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको ढेर सारे हमारे रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, जहाँ पे televisions, refrigerators, A Cs, juicer, mixer grinders, washing machines और पता नहीं क्या क्या सारे के सारे प्रोडक्ट्स लिस्टेड मिलेंगे। ज़रूर जाके चेकआउट करना, बहुत ही मेहनत से आपके लिए हमने फाइंड आउट किए हैं ये सारे के सारे आइटम्स। वीडियो को यहाँ पे अंत करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों का शेयर कीजिए और जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो नीचे लाल सब्सक्राइब का बटन दबाकर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, स्टे हेल्दी, स्टे मोटिवेटेड, जय हिंद।